सक्ति के बाद भी इससे जुड़े मामले थम नहीं रहे ऐसा ही एक मामला जबलपूर में देखने को मिला जहां क्यामिकल युक्त जूस और केक बेचने पर स्वास महिकमे ने कारवाई की मामले की गंभीटा को देखते हुए स्वास महिकमे ने बेकरी शौप पर चापा मार कारवाई की यहां मिलावट खोरी के साथ ही गंदगी कांबार भी देखने को मिला इसे लेकर टीम ने दुकान संचालक पर पचास हजार का जुर्माना लगाते हुए कारवाई की पर निसरा जी ने जब ऊसको रोका तो वो जूश छोड़ के और स्कूटर अठाकर बाग गया है जब कि एदर आए निसरा जी ने बताए को बाग गया है जूश थोह जया है लेकिन इससी गैकरी में यूज होता है इसलिए आम लोगे ने बैकरी में छापा मारा और देखा का बैकरी में बहुत गंड़ी की थी और इसका वो केक वगएरा में इस्तमाल करते थे थे और बैकरी की चार्ज करने पर लगपाग 15 किलो अमानक पॉलेथिन पाई देए बैकरी वालों की पर इस्पाट फाइन से रूपने पचास अजार रुपने जर्वाना किया क्षर के लुपने करे थे लिए्के पाई कि झाल से शेखalah है